रेसलिंग ने उसको सब कुछ दिया है और आज उन्हीं wrestlers के साथ वो नहीं खड़ी। सबसे पहली बात, वो अपनी बहनों के साथ ही नहीं खड़ी। बहन उसकी रियल सिस्टर छोटी सबसे 27 दिन से यहाँ बैठी है, वो यहाँ एक बार भी आने का उसका कोई मतलब नहीं है। अपनी सत्ता के लिए या अपने राज के लिए क्या पता उसको क्या मिल जाएगा वहाँ, इसलिए वो अपनी फैमिली को भी छोड़ रही है।
बबीता फोगाट ने परिवार और पॉलिटिक्स के बीच में पॉलिटिक्स को चुना, अपनी पार्टी को चुना है।
देखो, पहले प्रोटेस्ट में उसने बोला था कि मैं तुम्हें अच्छे से न्याय दिला दूंगी, तुम उठ जाओ, तो हमें जबरदस्ती उठवा दिया।
आपका करियर दांव पर है, आपके साथ जो खिलवाड़ हुआ इसका पूरी तरीके से जिम्मेदार आपको बबीता फोगट नजर आती हैं। आप फिर से बुलाएंगे अगर आती है वो?
कल बबीता फोगाट ने लंबे समय के बाद चुप्पी तोड़ी है इस पूरे मामले में। बबीता फोगाट इस लिहाज से भी नितिन इंपॉर्टेंट है कि उस कमेटी में भी शायद वो थी, मेंबर थी। तो उन्होंने 3 ट्वीट्स किए हैं। पहला ट्वीट जहां लगता है कि आपके समर्थन में है, दूसरे ट्वीट में वो बताती हैं कि उनकी विचारधारा बीजेपी की है, और तीसरे में बिना नाम लिए वो कह रही हैं कि आप लोगों ने इस जगह को विपक्ष का मंच बना दिया है और प्रियंका गांधी को गले लगाना कहीं ना कहीं आप लोगों की राजनीतिक मंशा को दिखाता है। इस पे क्या कहेंगे?
जी, मैंने ये ट्वीट देखा और मुझे बड़ा ऐसे अजीब हुआ कि जिस रेसलिंग ने उसको सब कुछ दिया है और आज उन्हीं wrestlers के साथ वो नहीं खड़ी। सबसे पहली बात, रेसलिंग, अभी मुझे रेसलिंग ने इतना कुछ दिया तो मैं हमेशा इसके लिए अच्छा ही करने की सोचूंगी। सबसे पहला पॉइंट तो ये है। दूसरा, फैमिली, वो अपनी बहनों के साथ ही नहीं खड़ी। बहन उसकी रियल सिस्टर छोटी सबसे 27 दिन से यहाँ बैठी है, वो यहाँ एक बार भी आने का उसका कोई मतलब नहीं है। गीता ने भी ट्राई किया कि वो यहाँ आके मिले, वो तो पुलिस ने उन्हें आने नहीं दिया। तो वो देख लो कितनी निर्दयी और कितनी काइंड, मतलब क्या कहते हैं उसको, बस हाँ निर्दयी, कितनी निर्दयी है वो अपनी बहन के लिए कि वो एक अपनी सत्ता के लिए या अपने राज के लिए क्या पता उसको क्या मिल जाएगा वहाँ, इसलिए वो अपनी फैमिली को भी छोड़ रही है।
निर्दयी लग रही है।
मेरा मानना ये है, देखो इंसानियत सबसे ऊपर होती है। मुझे इस धरने पे बैठने के बाद पता चला कि एक राजनेता आदमी किसी का भी नहीं होता, ना माँ का, ना भाई का, ना बहन का, किसी का भी नहीं होता, वो सिर्फ अपने पद का होता है। तो बस मेरा मानना तो यही है, इंसानियत सबसे ज्यादा जरूरी है। कल ना कहीं मुझे कहीं और बड़ी पोस्ट मिल जाएगी, तो मैं तो यही मानूंगी कि मेरे को जिसने बनाया, जिस फैमिली से मैं हूँ, उसके लिए मेरी रिस्पेक्ट, मेरा आदर सम्मान हमेशा वैसा ही रहेगा।
साक्षी, आप कह रही कि बबीता, माफ कीजिएगा, बबीता फोगाट ने परिवार और पॉलिटिक्स के बीच में पॉलिटिक्स को चुना, अपनी पार्टी को चुना है।
हाँ जी, उसने बिल्कुल पॉलिटिक्स को चुना, उसने अपनी फैमिली को नहीं चुना। वो तो दिख ही रहा है, जिस दिन पुलिस ने हमारा वो डबल बेड, फोल्डेबल बेड अंदर आने की बात हुई थी ना, सबसे छोटा भाई है उसका दुष्यंत फोगाट, उससे बड़ी संगीता है। संगीता के साथ भी आपने देखा होगा, दुष्यंत का सिर फट गया, पूरा ब्लीडिंग हुई, उस लड़की का ये नहीं हुआ कि वो यहाँ पे आ जाए। तो मुझे बड़ा अफसोस महसूस होता है कि वो किस दिशा में जा रही है। और मैं एक बात और बोलना चाहूंगी, देखो <clears throat> कभी कभी ना निस्वार्थ होके, कभी कभी निस्वार्थ होके अगर अच्छे काम करने के लिए जाओगे एक अपने पद को छोड़ के, तो भगवान 1000 2000 अपॉर्चुनिटीज उससे भी अच्छी आपके आगे खड़ा कर देगा, लेकिन उसके लिए निस्वार्थ होना बहुत ज्यादा जरूरी है।
अच्छा, नितिन कुछ पूछना चाह रहे हैं तुम्हें।
अच्छा साक्षी, ये वही बबीता है जब पहली बार आप लोग jantar mantar आए थे तो सरकार की तरफ से ऐसा कह के आई थी कि वो सरकारी मैसेज लेकर आई है। आपको याद होगा आप लोग स्पोर्ट वहाँ गए थे, शास्त्री भवन मीटिंग हुई थी, वहां पर तमाम लोग वहां पर मौजूद थे, लेकिन कमेटी में भी वो बाद में उनको ऐड किया गया। शायद जो सोर्सेज है वो तो यही कहते हैं कि आप लोगों के कहने पे ऐड किया गया था। ऐसा क्या हो गया जब ओवरसाइट कमेटी की हियरिंग चल रही थी, आप लोग जाकर वहां पर बयान दे रहे थे, तो ऐसा क्या हो गया कि जब कमेटी ने रिपोर्ट सबमिट कर दी उसके बाद से वो बदल गई या फिर आप लोगों की तरफ से नजरिया बदल गया? ऐसा क्या हो गया कि जो रिश्ते थे, है ना, कहीं ना कहीं जो ब्रिज गैप कर रहा था वो अचानक से टूट सा गया?
देखो, पहले प्रोटेस्ट में उसने बोला था कि मैं तुम्हें अच्छे से न्याय दिला दूंगी, तुम उठ जाओ, तो हमें जबरदस्ती उठवा दिया। फिर मिला क्या? कुछ भी नहीं। मजबूरन हमें दोबारा धरना करना पड़ा। हम तो बोल ही रहे हैं कि उसने हमें धोखे से उठाया, सरकार ने धोखा किया कि ओवर कमेटी बना के, क्योंकि कमेटी की रिपोर्ट भी हमें नहीं दिखाई गई। तो ये सारा उनका मिला हुआ चीज था। मुझे तो पता नहीं बबीता ने ऐसा क्यों किया, हमारे साथ खिलवाड़ किया, हमारी लाइफ दाव पे है, हमारा करियर दाव पे है।
आपको लगता है इस आपका करियर दांव पर है, आपके साथ जो खिलवाड़ हुआ इसका पूरी तरीके से जिम्मेदार आपको बबीता फोगट नजर आती है?
देखो, पूरे तरीके से भी नहीं कह सकते हैं, लेकिन या तो उसको बीच में ही नहीं आना चाहिए था। हमें जबरदस्ती उठवाने वाली वही थी, वो बोली आप उठ जाओ मैं करवा दूंगी अच्छा काम, तो कहाँ किया? या तो फिर ये बोल देती कि देखो मेरे से नहीं हो पाएगा, आप लड़ो लास्ट तक, ये बोल सकती थी। लेकिन उसने जो भी किया ठीक है, उसने क्या सुन के किया, क्या उसके दिमाग में चल रहा था, उसके दिमाग में पॉलिटिक्स भरी पड़ी है, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा। तो तू आजा बहन, तेरे गले लगा लेंगे, तू दिला दे इंसाफ।
आप फिर से बुलाएंगे अगर आती है वो?
रेसलर बन के आएगी तो, पहलवान बन के आके हमारे साथ यहाँ बैठेगी तो हमारा धरना उसके लिए खुला है।
मतलब अब पूरी तरीके से भरोसा जो है वो टूट चुका है बेसिकली। तो
उनकी खुद की बहनों का ही टूट चुका जी। मैं तो बहुत दूर की लगती थी, उसकी कजन, उसकी रियल सिस्टर का ही, सब का ही टूट चुका है।
बिल्कुल, और ये ऐसा भी है क्योंकि कहीं ना कहीं भरोसा दिलाया था बबीता फोगाट ने इन पहलवानों को जनवरी में, उसके बाद कमेटी में भी ऐड किया गया था इन्हीं लोगों के कहने की वजह से, लेकिन उसके बाद।